अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आ चुके अपने F I T lecture number four के साथ और इस लेक्चर में हम पढ़ रहे होंगे storage devices और इसके टाइप्स पढ़ेंगे एंड मेमोरी यूनिट्स को हम कवर कर रहे होंगे। इससे पहले लेक्चर्स में हमने टाइप्स ऑफ हार्डवेयर में इनपुट हार्डवेयर, आउटपुट हार्डवेयर और सिस्टम बॉक्स को इन डेप्थ कवर कर लिया था। अगर वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो एफ I T playlist की तरफ जाके आप उन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हो। फ़िलहाल हम यहाँ पे पढ़ रहे होंगे storage devices और स्टार्ट करते हैं अपने storage devices से। सबसे पहला क्वेश्चन, storage devices होते क्या हैं? तो सिंपल सा डेफिनेशन में मैंने यहाँ पे लिखा है आ, वो डिवाइसेस जो कि चीज़ों को स्टोर करते हो, या इसके स्टार्ट में यहाँ पे लिखा हुआ रहा है storage, तो एक ऐसा स्टोर जो टाइम के साथ आपका डेटा स्टोर कर रहा होता है या जिन्हें आप यूज़ करते हो डेटा को स्टोर करने के लिए। तो हार्डवेयर का ही एक टाइप है और हार्डवेयर के लास्ट टाइप में ये आ जाता है, इन्हें हम टच कर सकते हैं और इनका भी एक ख़ास और स्पेसिफिक शेप होता है और इन डिवाइसेस को हम यूज़ करते हैं डेटा को क्या करने के लिए, स्टोर करने के लिए, इसलिए इनका नाम storage devices रखा गया है। तो हार्डवेयर के जितने भी चीज़ें होंगे उनका जैसे काम होगा उनके काम के अकॉर्डिंग उन्हें अलग-अलग कैटेगरीज में रखा गया है। तो यहाँ पे storage devices का काम है डेटा को स्टोर करना। डेटा डिफरेंट टाइप का हो सकता है, डेटा में आपके फाइल्स आ सकते हैं, डेटा में आपके इमेजेस आ सकते हैं और डेटा के इनसाइड वीडियो आ सकते हैं, आपके सॉफ्टवेयर्स आ सकते हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स आ सकते हैं वगैरह। तो ये सारी चीज़ें आपका डेटा होगा, इनको स्टोर करने के लिए आप इन डिवाइसेस का यूज़ करते हो, इसीलिए इन्हें कहा जाता है storage devices. अब नेक्स्ट इसके टाइप्स की तरफ चले जाते हैं, कितने टाइप्स के storage devices होते हैं। तो हमें यहाँ पे बताया जा रहा there are two types of storage devices, दो टाइप्स के storage devices होते हैं, एक होगा secondary storage device और दूसरा होगा primary storage device. अब इन दोनों में फ़र्क क्या है, डेफिनेशन की तरफ जाते हैं। और फर्स्ट यहाँ पे आ जाता secondary storage device, और secondary storage device को हम परमानेंट storage device भी कह सकते हैं। तो नाम से पता चल रहा है परमानेंट, क्या करना, स्टोर करना। तो वो डिवाइसेस जो परमानेंटली आपका डेटा स्टोर कर रहे होते हो उन डिवाइसेस को हम यहाँ पे सेकेंडरी या तो परमानेंट storage devices कह सकते हैं। तो यहाँ पे डेफिनेशन में भी वही सेम चीज़ हमें समझाया जा रहा। तो स्टोर करते हैं ये डेटा को, पर डेटा को कब तक, परमानेंट, जब तक आप खुद डिलीट ना कर लो या ये वाले जो डिवाइसेस होंगे ये डैमेज ना हो जाए, डैमेज मतलब टूट ना जाए या कोई स्क्रैच वगैरह ना आए, या जब तक आप खुद डेटा को क्या ना कर लो, डिलीट ना कर लो, तब तक इसमें डेटा रहेगी। अगर इस डिवाइस को डैमेज किया जाए या तो डेटा इससे डिलीट किया जाए तभी यहाँ पे ये डेटा लॉस कर लेते हैं, वरना आप इसमें डेटा एक दफ़ा आपने स्टोर कर लिया फिर परमानेंटली इसमें डेटा होगी, जब चाहो आप डेटा को कॉल कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो। Types of secondary storage devices, तो इसमें पहला मैंने यहाँ पे लिखा है FDD.
फ्लॉपी डिस्क ड्राइव बहुत पुराना storage device है। स्टार्ट में इस storage device को computer के इनसाइड रखा जा रहा था FDD को, और FDD यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा क्या था, स्लो था, एक नंबर एक। नंबर दो, इसमें यहाँ पे कैपेसिटी सिर्फ और सिर्फ 700 एम बी की होती थी। मतलब आप इसमें जो डेटा है वो सिर्फ और सिर्फ 700 एम बी तक स्टोर कर सकते हो, और 700 एम बी बहुत ही कम होते हैं। आजकल अच्छे इमेज अगर आप क्लिक करते हो तो वो एम बीज़ में चला जाता है। तो आप अच्छे क्वालिटी का कोई भी इमेज अगर कैप्चर करते हो तो वो 10 एम बी, बीस एम बी, तीस एम बी, वन हंड्रेड एम बी की तरफ वो चला जाता है। वीडियोस तो अगर वन आवर्स की आप कोई वीडियो देख ले या डाउनलोड कर ले वो तो जी बीज़ में, अगर वो अच्छे क्वालिटी में हो तो वो जी बीज़ में चला जाता है। तो सात सौ एम बीज़ बहुत ही ज़्यादा कम थी। तो FDD को फिर रिप्लेस किया गया। हम टेक की दुनिया में रहते हैं तो ज़ाहिर बात है टेक्नोलॉजीज़ टाइम के साथ क्या होंगे, अपडेट होंगे। तो टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर काम चल रहा होता है, इम्प्रूवमेंट हो रही होती है। तो FDD को रिप्लेस किया HDD ने। अब HDD में क्या ऐसी चीज़ें आए, सबसे पहले यहाँ पे जो कैपेसिटी थी 700 एम बी की, तो जो HDD आया इसने यहाँ पे कैपेसिटी को बढ़ा लिया। यहाँ पे कैपेसिटी की अब कोई लिमिट नहीं है, आप इसमें हज़ारों और लाखों जी बी तक डेटा आराम से स्टोर कर सकते हो। पर HDD या हार्ड डिस्क ड्राइव, इसमें भी एक प्रॉब्लम है। इसके इनसाइड कुछ प्लेट्स होते हैं। प्लेट्स जैसे ये रहा हार्ड डिस्क, और हार्ड डिस्क के इनसाइड एक प्लेट होती है और यहाँ पे एक नीडल होती है। अब वो प्लेट इस तरह घूम रहा होता है। अब जैसे जैसे वो घूम रहा होता है तो नीडल उसके ऊपर से डेटा को रीड कर रहा होता है, कॉपी पेस्ट कर सकते हो डेटा को वगैरह। ज़ाहिर बात है इसका यहाँ पे जो प्लेट होता है वो लोहे और स्टील का होता है। लोहे की चीज़ें यहाँ पे वेट में ज़्यादा होते हैं तो इसका वेट ज़्यादा है। प्लेट घूमेगी तभी डेटा आपको मिल रहा होता है। घूमने से डेटा बहुत ही स्लो प्रोसेस करता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा स्लो था। इसका साइज़ भी बड़ा था, ये साइज़ में कुछ बड़े हैं। इसमें जो रिस्क था डेटा का, रिस्क भी ज़्यादा है इसमें डेटा का। रिस्क मतलब अब देख लो, अगर इसका वेट ज़्यादा है, इसका साइज़ बड़ा है और ये स्लो भी है, प्लस इसकी हाई कैपेसिटी है, और इसमें अगर डेटा मान लो आपने सौ जी बी का डेटा इसमें स्टोर कर लिया, सौ जी बी का डेटा स्टोर कर लिया, तो अकॉर्डिंग टू फिज़िक्स पढ़ा है आपने यहाँ से यहाँ, मतलब ये ज़मीन है, अर्थ है, और ये फ्लोर है या ऊपर जगह जहाँ पे ये हार्ड डिस्क पड़ा हो, अगर ये गिर जाता है तो जितनी भी वज़नी चीज़ होगी वो ज़मीन के साथ टकराएगा, उतना ही ज़्यादा नुकसान होगा। और इसमें जो आपका हंड्रेड जी बी का डेटा या जितना भी डेटा आपने रखा होगा वो हंड्रेड परसेंट हमेशा रिस्क में होता है, हंड्रेड परसेंट रिस्क में होता है। एक दफ़ा गिरा, प्लेट के ऊपर छोटा सा स्क्रैच भी आया या ये टूट जाता है या स्क्रैच भी आया तो आपका डेटा सारा यहाँ पे ज़ाया हो जाता है, वेस्ट हो जाता है। तो फिर तो यहाँ पे इसे भी रिप्लेस किया, किसने रिप्लेस किया? नेक्स्ट storage device आ जाता है S S D, solid state drive. अब सॉलिड स्टेट ड्राइव के इनसाइड चिप का कंसेप्ट यूज़ किया गया है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं चिप, चिप लाइक जैसे आपका सिम कार्ड होता है, और जैसे आपका मेमोरी कार्ड हो जाता है, जिसे एसडी कार्ड भी कहते हैं, तो यहाँ पे प्लेट का कंसेप्ट ख़त्म हो जाता है। तो अगर प्लेट का कंसेप्ट ख़त्म होगा तो ज़ाहिर बात है फिर यहाँ पे जो हार्ड डिस्क है उसका साइज़ बड़ा था और जो सॉलिड स्टेट ड्राइव है उसका साइज़ यहाँ पे कुछ इस तरह से छोटा हो जाता है, इसमें प्लेट वगैरह नहीं होता। अच्छा, और, और इसका वज़न भी यहाँ पे कम, क्योंकि इसमें यहाँ पे प्लास्टिक का कंसेप्ट यूज़ किया गया है। दूसरा चिप है, तो चिप बनिस्बत है यहाँ पे इसके प्लेट के ज़्यादा फास्ट होते हैं, तो ये इससे ज़्यादा फास्ट है। अब एक और चीज़ बताता चलो, यहाँ पे ये सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होगा। अगर आप यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस जी बी का हार्ड डिस्क लेते हैं और मान लें वो हार्ड डिस्क एक सौ अट्ठाईस जी बी का आपको पड़ रहा है छः सौ रुपये का, पाँच सौ रुपये का, पर वहीं पे एक सौ अट्ठाईस जी बी का अगर आप SSD लेते हैं, SSD, फिर SSD आपको three thousand, four thousand, five thousand इतने ज़्यादा कीमत में आपको मिल रहा होता है। तो ये एक्सपेंसिव हो जाता है, पर हाँ ये आपको फीचर्स दे रहा होता है। नंबर एक, ये फास्ट होता है। नंबर दो, लेस रिस्क होता है, इसमें रिस्क बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है, प्लास्टिक का है, वज़न कम हो जाता है। तो अगर आप यहाँ से इसे गिरा दो, इसे गिरा दो तो ये हाथ पे अगर ये मतलब गिरेगा तो ज़ाहिर बात है प्लास्टिक की चीज़ है, वज़न कम होगी तो नुकसान कम होगा। और इसमें रिस्क सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट का होता है डेटा लॉस करने में या डेटा लॉस होने में। तो इन फ्यूचर जब भी आपका computer स्लो चलता हो या आप चाहते हो मेरा डेटा हमेशा सिक्योर रहे, तो आप यूज़ कर सकते हो, आप जा सकते हो SSD के साथ computer में जो हार्ड डिस्क है उसे निकाल सकते हो और उसे रिप्लेस कर सकते हो किस चीज़ के साथ, SSD के साथ। SSD computer को फास्ट भी चलाता है। अगर एक computer आपके पास है वो ऑन होने में दो तीन पाँच मिनट लगा रहा है और डेटा को प्रोसेस करने में भी ऐसा ही काम कर रहा है, वो लोडिंग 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 के बाद चीज़ें लेके आ रहा है, तो आप सिंपल यहाँ पे इसके इनसाइड जो हार्ड डिस्क होगा, जो HDD होगा, उसे रिप्लेस कर लो SSD में। तो अगर ये computer पाँच मिनट में ऑन हो रहा है तो SSD वाले जो लैपटॉप या computer होंगे वो एक मिनट के इनसाइड ही ऑन हो जाते हैं। दूसरा, इसमें जो डेटा होगा, किसी भी सॉफ्टवेयर को आप ओपन करोगे बहुत ही फास्ट तरीके से वो आपको रिस्पॉन्स दे रहा होता है और बहुत ही फास्ट तरीके से वो चल रहा होता है। तो यहाँ पे हमने तीन डिवाइसेस कवर कर लिए। नंबर एक F D D, F D D old device था और पहले computer में आता था, आजकल शायद इसे कोई यूज़ करता होगा। आजकल यूज़ किया जाता है हार्ड डिस्क का, पर हार्ड डिस्क क्या है, स्लो है, पर हाई कैपेसिटी इसमें, तो इसे रिप्लेस किया किसने, S S D. S S D fast हुआ और इसमें भी हाई कैपेसिटी होती है storage का। यहाँ नेक्स्ट आ रहा है N V M E, non volatile memory. आ, ये भी आप समझ सकते हो एडवांस वर्जन है SSD का और ये भी छोटे से चिप होते हैं, ये भी छोटे से चिप होते हैं और ये SSD से भी ज़्यादा कंप्रेस्ड है। तो ये समझ लें SSD अगर साइज़ इतना लेता हो तो ये जो NVMe है इसका साइज़ आपको SSD का हाफ मिलेगा।
तो ये SSD से भी ज़्यादा छोटे हो जाते हैं और ये एडवांस वर्जन है। जितना आप अगर SSD को यूज़ करते हो वो एक्सपेंसिव है, NVMe को यूज़ करोगे वो उससे ज़्यादा एक्सपेंसिव होगा। तो ये थे आपके storage devices जो computer के इनसाइड पाए जाते हैं, या तो फिर आप computer में लगा सकते हो। नए लेटेस्ट वर्जन के जितने भी लैपटॉप computer होते हैं उसमें SSD या तो NVMe आपको मिलेगा। हार्ड डिस्क आपको खुद लेना होगा या पुराने computer में हार्ड डिस्क पाए जाते हैं, पर हाँ पुराने computer आपके पास मौजूद है तो उनको भी आप SSD में रिप्लेस कर सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे मज़ीद तीन डिवाइसेस और इन तीन डिवाइसेस को हम समझ रहे होंगे। सबसे पहले आ रहा है CD, कंपैक्ट डिस्क। ये डिस्क डिस्को से लिया गया है और डिजिटल वीडियो डिस्क DVD और Blu-ray Disc, इन तीनों का काम क्या है? इन तीनों में भी हम डेटा स्टोर करते हैं, इन तीनों में भी हम डेटा स्टोर करते हैं या ये भी storage devices होंगे। अगर आप इसमें डेटा स्टोर करते हो तो ज़ाहिर बात है इसमें भी आप इसे जेब में तो एक दफ़ा घुमा नहीं सकते हो, नंबर एक। नंबर टू, अगर इसमें छोटा सा स्क्रैच आ जाता है तो आपका डेटा सारा क्या हो जाएगा, ज़ाहिर बात है लॉस हो जाएगा। और इसे रिप्लेस किया यहाँ पे यूएसबी ने, इन तीनों को रिप्लेस किया यूएसबी में, क्योंकि यूएसबी एक छोटा सा चिप होता है, इसमें आप जितना डेटा डाल सको डाल सकते हो। आप इसे जेब में घुमा सकते हो यहाँ वहाँ, इसमें आप डेटा कॉपी पेस्ट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो और इसके थ्रू आप विंडोज़ कर सकते हो। तो जितने भी काम आप यहाँ पे CD, DVD, Blu-ray disc के थ्रू करते थे वो सारे काम पॉसिबल है और मुमकिन है किस चीज़ के थ्रू, यूएसबी के थ्रू और मेमोरी कार्ड के थ्रू। मेमोरी कार्ड भी आपने देखा होगा, वो छोटा सा चिप, छोटा सा चिप, मेमोरी कार्ड, और मेमोरी कार्ड को भी हम यूज़ करते हैं। तो यूँ समझ लें CD, DVD और Blu-ray Disc को यूएसबी और मेमोरी कार्ड ने रिप्लेस कर लिया। तो मेमोरी यूएसबी के इनसाइड भी यहाँ पे फास्ट और स्लो प्रोसेस वाले यूएसबी होते हैं, जिसका हाई स्पीड यहाँ पे 3.0 आपको मिल जाता है। 3.0 वाले जो यूएसबी होते हैं वो सबसे ज़्यादा फास्ट होते हैं, तो उसके ऊपर लिखा होता है 2.0, 1.8, कुछ इस तरह से उनके ऊपर नंबर लिखे होते हैं। तो 3.0 अगर उसके ऊपर लिखा है तो समझ लें ये सबसे ज़्यादा फास्ट होगा और ये फास्ट प्रोसेस करेगा। तो यहाँ पे लिखते हैं CD और नेक्स्ट था DVD और उसके बाद नेक्स्ट था Blu-ray Disc. इसे डिस्को से लिया गया है। डिस्को देखा होगा, एक प्लेट होती है, उस प्लेट के ऊपर यहाँ पे कुछ बटन्स होते हैं, बटन्स के ऊपर वो वॉइस को ऊपर नीचे करते हैं और यहाँ पे एक और स्लॉट और सॉकेट होता है, इसके ऊपर प्लेट रखा जाता जिससे डेटा रीड किया जाता है या सॉन्ग चलाए जाते हैं। तो इसी डिस्क से यहाँ पे इन तीन चीज़ों के यहाँ पे जो लास्ट में डी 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 आ रहा है, इनका मतलब भी वही सेम डिस्क है। अच्छा, इन तीनों में फ़र्क क्या होगा? तो सबसे पहले यहाँ पे CD को समझते हैं। तो CD इसकी जो कैपेसिटी होगी वो आपको 700 एम बीज़ तक मिल रही होती है। इसमें सिर्फ 700 एम बीज़ तक आप डेटा स्टोर कर सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं। इसमें तीन टाइप्स के यहाँ पे CD होते हैं, तीन टाइप्स के CD. पहला होगा जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ डेटा को रीड कर सकते हो। दूसरा होगा इसमें आप डेटा को रीड भी कर सकते हो, राइट भी कर सकते हो पर वन टाइम। अगर इसमें पहले से डेटा मौजूद है तो वो डेटा आप डिलीट कर सकते हो।
डिलीट करने के बाद अपना जो डेटा है वो आप इसमें कॉपी पेस्ट कर सकते हो या अपना डेटा इसमें रिकॉर्ड कर सकते हो, पर वन टाइम, वन टाइम आप अपना डेटा इसमें रख सकते हो, डाल सकते हो। उसके बाद ये फिक्स हो जाता है। इसमें आप डेटा को बार बार रीड और राइट कर सकते हो। तो ये तीन टाइप्स के आपके पास CD के डिवाइसेस होते हैं। पहला सिर्फ और सिर्फ जो डेटा पड़ा है इसमें वही डेटा आप यूज़ कर सकते हो, ख़ुद का डेटा इसमें नहीं डाल सकते। जैसे कि कुछ गेम्स होते हैं, वो गेम सिर्फ आप यूज़ कर सकते थे और उस गेम को आप चेंज नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते, ख़ुद का डेटा इस CD में नहीं रख सकते थे। नंबर दो, अगर आप चाहते हो मुझे कुछ मेमोरीज़ बनाने हैं तो आप अपने पिक्चर्स वगैरह या वीडियोस वगैरह रखोगे किसी CD में, कोई ऐसा CD जो वन टाइम आपकी चीज़ें रिकॉर्ड कर ले और बार बार आपके लिए वो चीज़ें चला ले, पर रिकॉर्ड एक दफ़ा किया जाएगा उसमें। नंबर थ्री, अगर आप चाहते हैं मुझे बार बार यूएसबी की शक्ल में इसे यूज़ करना है तो आपको फिर ऐसी CD और DVD या Blu-ray Disc लेना होगा जिसमें डेटा बार बार आप रीड और राइट कर सको। सेम इसी तरह DVD में होता है, तो इसमें भी एक होगा जिसमें डेटा सिर्फ रीड होगी, दूसरा होगा जिसमें डेटा रीड और राइट होगी वन टाइम, और तीसरा होगा जिसमें डेटा रीड एंड राइट होगी मल्टीपल टाइम्स। अच्छा, कैपेसिटी तो कुछ होंगे सात जी बी का आपको यहाँ पे कैपेसिटी दे रहे होते हैं, कुछ चार जी बी की कैपेसिटी दे रही होती है, और CD आपको सेवन हंड्रेड एम बी तक कैपेसिटी दे रहा होता है। अच्छा, नेक्स्ट आ रहा है, Blu-ray Disc. तो Blu-ray Disc में भी यही सेम, इसमें भी आपके पास read, read and write one time, read and write multi time, पर इसमें यहाँ पे कैपेसिटी ज़्यादा हो जाती है। इसमें आप एक सौ अट्ठाईस जी बी तक डेटा स्टोर कर सकते हो। पर CD का साइज़ आपने देखा होगा कुछ इतना बड़ा, और ये प्लास्टिक के होते हैं, तो जेब में रखोगे तो ज़ाहिर बात है कीज़ वगैरह के साथ टच होंगे, स्क्रैच आया तो ये डेटा आपका लॉस कर लेता है। तो अगर one hundred twenty eight G B आपने डेटा स्टोर किया हो, इसमें छोटा सा स्क्रैच आया तो ये यहाँ पे आपका डेटा लॉस कर लेता है। तो यहाँ पे आ जाता है रोल किसका, फ्लैश ड्राइव का। फ्लैश ड्राइव, फ्लैश ड्राइव कौन से थे, तो दो आपने अभी पढ़े, एक था मेमोरी कार्ड और इसे एसडी कार्ड भी कहा जाता, दूसरा था यूएसबी, यूनिवर्सल सीरियल बस। आजकल फ्लैश ड्राइव बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता और इवन CD और DVD या Blu-ray Disc का जो जगह था जिसे ROM, CD ROM, DVD ROM कहा जाता था, वो जगह भी आजकल के लैपटॉप और computer में ख़त्म हो गए। आपको शायद ही किसी सिस्टम बॉक्स में, लेटेस्ट वर्जन के सिस्टम बॉक्स में CD और DVD को प्ले करने का वो जो जगह होगा वो मिले। इसी तरह लैपटॉप में भी लेटेस्ट वर्जन के लैपटॉप अगर आप लेते हैं तो उसमें भी यही चीज़ें नहीं होते, क्योंकि जो काम आप इनसे कर सकते हो वो सेम काम आप यहाँ पे यूएसबी और मेमोरी कार्ड से कर सकते हो। सेकेंडरी और परमानेंट storage devices को भी यहाँ पे तीन हिस्सों में डिवाइड किया जाता। पहला होता है optical storage devices, दूसरा होता है magnetic storage devices, तीसरा होता है फ्लैश ड्राइव्स या flash storage devices. अब primary storage devices होते क्या हैं, तो storage device यहाँ पे डेफिनेशन समझते हैं, वो storage devices जो कि यूज़ होते हैं डेटा को स्टोर करने के लिए पर primary टाइम के लिए या फॉर अ वाइल।
एक मुद्दत के लिए, एक मोमेंट के लिए। अब उस मोमेंट में computer के पास, या आप ये कह सकते हो कि वो मोमेंट जिसमें computer यहाँ पे ऑन है, computer क्या है, ऑन है, computer के पास पावर है। अगर पावर है तब तक आपका primary storage device ज़िंदा होगा और ये डेटा को स्टोर करेगा। इसका मतलब ये डिपेंडेंट रहता है। ये किस चीज़ पे डिपेंडेंट है? इलेक्ट्रिसिटी पे। इलेक्ट्रिसिटी ऑन होगी तो ये आपका डेटा क्या करेगा? स्टोर करेगा। अच्छा, इलेक्ट्रिसिटी ख़त्म तो आपका डेटा स्टोर करने का जो अमल होगा वो ख़त्म हो जाएगा और ये डेटा आपका लॉस कर लेगा। तो ये समझ ले वो storage devices जो आपके डेटा को रन करता हो, ओपन करता हो, ठीक है, या जो वर्क आप करते हो, जो भी काम करते हो, इस वक्त मैं जो काम कर रहा हूँ तो यहाँ पे ये फ़ाइल मैं रन कर चुका हूँ। अब इस फाइल का भी कोई ना कोई तो साइज़ होगा, साइज़ होगा। तो ये इस वक्त अगर ओपन है तो ये साइज़ कहाँ पे ले रहा है? Primary storage device के ऊपर साइज़ ले रहा है। Primary storage device कब तक ओपन है और कब तक लाइव होगा, कब तक ज़िंदा होगा? जब तक computer के पास क्या होगी? इलेक्ट्रिसिटी होगी। इलेक्ट्रिसिटी अगर बंद करेंगे तो ये आपका डेटा बंद कर लेगा, वेस्ट कर लेगा। आपने जितना काम किया होगा ये सारा वेस्ट कर लेता है। तो ये समझ ले, आप जब computer को ऑन करते हो तो कुछ फाइल्स होंगे, वो फाइल्स क्या हो जाते हैं? रन हो जाते हैं। तो रन होके वो कहाँ पे आ जाते हैं? Primary storage device के ऊपर आ जाते हैं। Primary storage device. अगर computer को आप ऑफ कर लेते हो तो प्राइमरी जो storage device होगा वो रेस्ट मोड की तरफ चला जाता है। तो रेस्ट मोड में इसके पास कोई भी डेटा नहीं होता, ये आपका डेटा टोटल डेटा लॉस कर लेता है। तो primary storage device में यहाँ पे एक ही storage device होता है जिसे हम यहाँ पे RAM कह रहे होते हैं। RAM का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैंडमली आप इसके ऊपर कोई भी डेटा एक्सेस करके काम कर रहे होते हो। तो काम करना, डेटा को रन करना, computer को ओपन करना, फाइल को ओपन करना, जैसे ही ओपन करोगे तो ये primary storage device के ऊपर आ जाते हैं। किचन का हम यहाँ पे एग्जांपल समझ रहे होंगे, या तो आप कोई सालन वगैरह बना रहे हैं, कोई चीज़ आप कुक कर रहे हो, तो कुक करने के लिए आप क्या करते हो, आप यूज़ करते हो यहाँ पे एक बर्तन का, ठीक है, आप एक बर्तन का यूज़ करोगे। अब जैसे आपने कुक कर लिया तो यूँ समझ लो इसमें ढेर सारा यहाँ पे सालन पड़ा है, ठीक है, फूड पड़ा है, इसमें ढेर सारा फूड पड़ा है। अब फूड डायरेक्ट आप यहाँ से नहीं खाओगे, अब फूड आप यहाँ से डायरेक्ट नहीं खाओगे तो क्या यूज़ करोगे खाने के लिए? आप यूज़ करोगे प्लेट का। तो आप यहाँ से फूड चम्मच के थ्रू उठा के इस प्लेट के ऊपर रखोगे और यहाँ से आप ईट करना स्टार्ट कर लोगे। अच्छा, तो मतलब फूड यहाँ पे बना और खाने के लिए हम ये यूज़ करते हैं, बिल्कुल। तो ये आपका एग्जांपल होता है HDD या तो SSD का, हार्ड डिस्क ड्राइव या तो सॉलिड स्टेट ड्राइव, और ये एग्जांपल होता है RAM का। तो RAM के ऊपर आप काम करते हो, हाँ RAM के ऊपर आप खाते नहीं हो, RAM के ऊपर आप काम करते हो। इसी तरह सेम अगर आप इंटरनेट को ओपन कर लेते हो, ओपन करने के बाद मान लें आपने किसी ब्राउज़र को ओपन कर लिया, और ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको कोई इमेज पसंद आ जाती है, कोई भी इमेज पसंद आ गई, आप सिंपल उस इमेज को क्या करोगे, डाउनलोड करोगे। एट द मोमेंट जैसे ही आपने उसे डाउनलोड कर लिया तो वो चला जाता है कहाँ पे, आपके computer में अगर HDD था तो HDD, अगर आपके computer में SSD था तो SSD, NVMe था तो NVMe के इनसाइड जाके स्टोर हो जाता है। अच्छा, डाउनलोड के बाद वो वहाँ पे जाके स्टोर हो जाता है, परमानेंट है। दूसरा, आप चाहोगे कि मुझे वो जो इमेज मैंने डाउनलोड किया है उसे तो देखना भी है, तो आप हार्ड डिस्क के इनसाइड एक फोल्डर होती है जिसे हम डाउनलोड फोल्डर कहते हैं, और डाउनलोड्स के इनसाइड जाके आप सिंपल वो इमेज देखते हो और इस इमेज को क्या करोगे, ओपन करोगे। मान लो उसी वक्त आपके लैपटॉप या computer में जो इलेक्ट्रिसिटी थी वो बंद हो जाती है, चार्ज ख़त्म हो जाती है और लैपटॉप बंद हो जाती है। अब बंद होने के बाद क्या ये इमेज वापस स्क्रीन के ऊपर होगा? क्या स्क्रीन के ऊपर होगा ये इमेज? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये इमेज बंद हो जाती है। तब जब आप computer को वापस ऑन करते हो, ऑन करने के बाद आप वापस यहाँ पे हार्ड डिस्क की तरफ या सॉलिड स्टेट ड्राइव की तरफ, storage device की तरफ चले जाओगे और जहाँ पे डाउनलोड किया था वहीं से इमेज को एक दफ़ा फिर ओपन कर लेते हो। तो ये समझ लें, जब आप काम करते हो, आप चीज़ों को अगर ओपन करते हो, आप चीज़ों को अगर रन करते हो और जो भी आप काम करते हो, वर्क करते हो, चाहे टाइप कर रहे हो चाहे ड्रा कर रहे हो, ये सारे काम कहाँ पे हो रहे होते हैं, RAM के ऊपर। बाकी आप अगर फाइल्स को करते हो सेव, तो सेव करने के बाद कहाँ चले जाएंगे, आपके computer में जो भी परमानेंट storage device होगा उसके इनसाइड वो चले जाते हैं। तो मान लें अगर आप कोई गेम खेल रहे हो या तो कोई वीडियो फिल्म वगैरह देख रहे हो, बड़ी वीडियो देख रहे हो, तो यहाँ पे वीडियो चलती गई चलती गई चलती गई और आपने यहाँ तक देख लिया। यहाँ तक देखने के बाद यहाँ पे लैपटॉप computer आपका बंद हो जाता है। आप जब computer को वापस ओपन करोगे तो क्या वो वीडियो या जो गेम आपने खेला था क्या वो वहीं से स्टार्ट होगा? हरगिज़ नहीं, वो वहीं से स्टार्ट नहीं होता, इवन वो स्क्रीन के ऊपर होता ही नहीं है। फिर आप वापस जाओगे जो storage device है वहाँ से उसे ओपन करोगे, रन करोगे, रन करने के बाद वो वापस स्क्रीन के ऊपर आ जाता है। तो स्क्रीन के ऊपर जो भी चीज़ें आए तो ये समझ ले वो रन हो रहे होते हैं कहाँ पे, RAM के ऊपर। RAM जब तक, कब तक ज़िंदा होगा, जब तक इलेक्ट्रिसिटी होगी। इलेक्ट्रिसिटी ख़त्म तो यहाँ पे RAM आपका डेटा वेस्ट कर लेता है। तो इसमें हमेशा सेव का यहाँ पे ऑप्शन यूज़ किया जाता है। जैसे आपने कोई चीज़ ओपन कर ली, लॉन्ग टर्म तक आप काम कर रहे हो तो उस फाइल को आप हमेशा सेव करते हो, फिर उसके बाद उसमें चेंजेस कर करके फिर बार बार सेव करते जाओगे करते जाओगे। अब नेक्स्ट और लास्ट यहाँ पे एक और storage device है और मैं यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन भी देने जा रहा हूँ। आप कहोगे कि ये secondary storage device है या primary storage device है, ये इन दोनों में से कौन से कैटेगरी में आएगा, ये आपका क्वेश्चन होगा। पर समझते हैं यहाँ पे एक दफ़ा ये ROM होता क्या है। तो ROM नाम से पता चल रहा है रीड ओनली मेमोरी। इसके डेटा को हम सिर्फ और सिर्फ क्या कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, चेंज नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते। डिलीट और चेंज करने के लिए आपको बड़े मशीनरी की ज़रूरत होती है। तो आप यहाँ पे लैपटॉप या computer को ऑन ऑफ तो करते ही होंगे, मोबाइल को भी ऑन ऑफ करते हो बिल्कुल। आपके सामने एक लोगो आपके सामने एक एनिमेशन, आपके सामने एक वीडियो, आपके सामने एक पिक्चर प्ले हो जाती है, आपके सामने एक पिक्चर प्ले हो जाती है, एक पिक्चर आ जाती है। जैसे अगर मेरे पास लेनोवो का लैपटॉप है तो सामने आ जाएगा लेनोवो, लेनोवो, ठीक है, लेनोवो। ये लेनोवो कभी एनिमेशन की फॉर्म में आपको लैपटॉप स्क्रीन साइड मिलेगा, कहीं पे पिक्चर की फॉर्म में। इसका भी तो कोई ना कोई साइज़ होगा क्योंकि ये डेटा है। अगर डेटा है तो इसका कुछ ना कुछ साइज़ तो होगा, बिल्कुल साइज़ होगा। Computer को ऑन ऑफ आपने किया, आपके सामने एक एनिमेशन प्ले हुआ तो उसका एक साइज़ होगा। तो ये स्टोर कहाँ पे है? तो आपको ये हार्ड डिस्क के अंदर, SSD के अंदर नहीं, हम एक टाइम पे SSD को फुल डिलीट कर लेते हैं, रीसेट कर लेते हैं, तो इसे डिलीट होना चाहिए था, डिलीट नहीं होता, फिर भी ये Computer की इनसाइड रहता है। Computer को ऑन ऑफ करोगे तभी आपको वापस दिख जाता है। तो सिंपल ये समझ ले, जब आप Computer को ऑन ऑफ करोगे तो ROM के इनसाइड से यहाँ पे आपके सामने एक एनिमेशन प्ले हो जाती है और वो एनिमेशन लैपटॉप के ब्रांड को रिप्रेजेंट कर रहा होता है कि ये लैपटॉप जो आप यूज़ कर रहे हो ये कौन से कंपनी का है। तो यूँ समझ ले कंपनी वाले यहाँ पे ROM का यूज़ करते हैं और इसमें एक डेटा ऐसा स्टोर कर लेते हैं जिसे सिर्फ और सिर्फ आप रीड कर सकते हो, चेंज नहीं कर सकते। तो हम समझ सकते हैं ROM के इनसाइड वो डेटा होगा जो आपको ब्रांड का निशानदेही देता है या ब्रांड को रिप्रेजेंट करता है। तो इसका डेटा आप सिर्फ चेंज कर सकते हो अगर आप कंपनी के इनसाइड जो भी इसके मशीन्स होंगे उनका यूज़ करते हो। वैसे नॉर्मल आप डायरेक्टली इनका यहाँ पे जो भी, अ, डेटा होगा वो आप चेंज नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते। तो जब भी आप Computer को, मोबाइल को ऑन ऑफ करते हो तो आपके सामने लोगो आ जाती है, इन्फिनिक्स, सैमसंग या मैक जो भी होगा, तो वो लोगो कहाँ पे स्टोर होगी, ROM की इनसाइड। और ROM यहाँ पे डेटा को परमानेंट स्टोर कर रहा है, रीड ओनली मेमोरी, और इसका डेटा सिर्फ और सिर्फ आप रीड कर सकते हो, चेंज नहीं कर सकते। और जब इलेक्ट्रिसिटी ऑन होती है या मोबाइल या लैपटॉप आप ऑन करते हो तभी ये प्ले होता है, वैसे नहीं। तो आप ये समझ सकते हो यहाँ पे, आ, वो डेटा जो हमें ब्रांड का रिप्रेजेंटेशन देता है वो डेटा कहाँ पे स्टोर होती है, ROM की इनसाइड। अब क्वेश्चन दे रहा हूँ कि ये secondary storage device है या primary storage device है, ये आप मुझे कमेंट करके बताओगे।